हाई इवरीवन माई नेम इस योगंद्र कुमार जैस्वाल और आप देख रहे हैं वाई जैस सबसे स्ट्रेंग आज मैं आपके लिए एक वीडियो इसलिए बना रहा हूं ताकि बहुंस सारे ऐसे भाई लोग हैं जो बॉयलर सेकेंड क्लास और फर्स्ट क्लास की तयारी तो करना चाहते हैं बट किसी काराण के वज़े से या तो वो जॉब में हैं या अपने घर पे रह करके तयारी कर रहे हैं या जो second class या first class कर चुके हैं और government job की त्यारी कर रहा है उनके लिए वीडियो आज एकड़ इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हमने एक live classes करेंगे जिसमें आप लोग को चाहे वो B.O.E. हो चाहे बॉर्ण second class हो चाहे वो first class हो इन सभी की त्यारी वो online के माध्यम से घर मे बैट करके वो आसानी से कर सकते हैं तो इस वीडियो की माध्यम से हम लोग क्या करेंगे तीन मैने का एक complete course रहेगा जिस पे आपको हर एक topic पिए चाहे आप कोई भी बॉर्टर में काम करते हो हाई bracer boiler, low bracer boiler, medium bracer boiler उर्यार हो उन सभी कही एक content video आपको provide किया जाएगा और वो नहीं के तो 2nd class की तयारी के लिए भी आप इसको जोईन कर सकते हो या तो जो बी ओई करने वाले बने हैं जो बीओई का calling कर नंबर कर सकते हैं गया बॉंज चलिक देखते चालों देखते से तयारी करने वाले request को यह सकती है BOE means का होता है boiler operational engineer दुसरा है boiler first class operation के लिए या तो वो interview के त्यारी के लिए भी कर सकता है साथ ही साथ में boiler second class जो की operator होगा या तो operator की त्यारी के लिए या तो interview के त्यारी के लिए वो इस class को जोईन कर सकता है आप लोग अभी तक यादी मेरे चानल को सस्क्राइब नहीं किया तो सस्क्राइब कर लिजएगा मेरे चानल का नाम है वाईजे सक्सेस ट्रेक और इसके थुरू हम लोग आपको पूरा वीडियो प्रोवाइड करेंगे ये जो सारी वीडियोस है ये हमारा ऑन लाइन क्लासेस होगा और आन लाइन के माध्यम से ही हम लोग आपके साथ जोड़ेंगे या आप हमारे साथ जोड़ेंगे इसके थुरू हम लोग क्या करेंगे कि डेली हम लोग दो से तीन क्लास अटेंग करेंगे कि एक दिन का दो क्लास रहेगा मिनिमम तो उसमें आपको जूड़ रहा है चाहे वह आप क्लाइंट में हो चाहे घर में हो कहीं से भी आप क्रेंट करके त्यारे कर सकते हो इनमें आपको पता ही होगा कि बॉलर सेकेंड क्लास सब्सक्राइब के बीज़ बारे निकलते हैं तो इसके कॉंटेंट के बारे से कॉंटेंट के बारे से देखेंगे अगर कॉंटेंट की बाद की जाये तो हम लोग इस ऑनलाइन के माध्यम से डिफरेंट तैपसे की question answer जो पूछे जाते हैं पेबर मूर के बारे से देखेंगे सांसाथ पॉइलर का introduction कौन-कौन से बॉइलर होते हैं बॉइलर का क्या होता हैं सभी के बारे से देखते चलेंगे उसके बाद में इंट्रोक्शन के बाद में आईडियार एक्ट जो की 1923 या 1950 के बारे से देखेंगे साथ साथ में boiler parts and working सभी boiler के जितने भी parts होते हैं और कौन-कौन से कारे करते हैं उनके बारे से देखेंगे boiler के interlocks and protection ये interlock and protection के बारे से पूरा बताया जाएगा आपको कहां-कहां पर क्या-क्या interlocks होते हैं क्या क्या प्रोटेक्शन का यूज किया जाता है standard operating procedure किसी की plant का एक standard operating procedure होता है उतके बारे से आपको बताया जाएगा next class रहेगा boiler emergencies means boiler का drug level high हो जाए low हो जाए या furnace का temperature high हो जाए या लोग हो जाए जाएगा furnace में कुछ problem आ गया एर प्रीडर काम करना बंद कर दे या एर प्रीडर में कुछ leakage हो जाएगा तो क्या हो सकता है ID fan बंद होगा तो क्या होगा boiler black out हो जाए तो क्या होगा इन सभी emergencies को कैसे handle किया जाएगा इन सभी के बारे से बताया जाएगा साथी साथ कैसे उसको हम लोग को handle करना उसको देखना है ना next है energy efficiency in boiler means boiler की efficiency को हम कैसे बढ़ा सकते हैं या कैसे एक actual efficiency को उसको operate कर सकते हैं क्या क्या parameters होना चाहिए उनके बारे से इसको बताया जाएगा साथी साथ में basic boiler engineering boiler engineering means उसमें कौन-कौन से parts लगे होते हैं उनका material क्या होगा सभी parts के material के बारे से उसके कैसे conditions किया जाते हैं उन सभी के बारे से बताया जाएगा next water treatment वालर में जो पानी यूज किया जाते हैं उसके क्या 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 chemical procedure होता है और उसको कैसे operation किया जाता है कैसे उसको isolate किया जाता है या कैसे backwash किया जाता है इस सभी के बारे से इसमें बताया जाएगे next है metallurgy और boiler and tube failure metallurgy कौन-कौन से होते हैं boiler में कौन-कौन से metallurgy मतलब metals कौन-कौन से use किया जाते हैं और boiler के tube failure किन-किन कारणों के वज़े से होते हैं उनको आपको बताया जाएगा next है emission control devices and assembling system अब कई जगा assembling system होता नहीं है कई जगा ESP नहीं होता है तो अलग-अलग boiler के लिए अलग-अलग emission control device लगे होते हैं और ESP system होता है उनसे भी types के बारे से बताया जाएगा साथी साथ में boiler erections and commissioning activities के बारे से बताया जाएगा erections कैसे किया जाता है boiler को और erections के बार में उसको कैसे commissioning की जाएगी commissioning के लिए कौन-कौन से procedure को follow किया जाता है क्या-क्या safety devices को उप्यूप किया जाता है और कैसे safety रख करके commissioning की जाती है इन सभी के बारे से उसको बताया जाएगा साथे साथ में routines and schedule checks कि boiler में जब running condition में क्या-क्या होगा उसको कैसे check किया जाएगा क्या-क्या प्री activities होती है उसके बारे से आपको बताया जाएगा next है boiler objective questions and job application के लिए मतलब जितनी भी आपके IOCL, Yale, Yale या फिर sale यह सभी में जो boiler second class या first class वालों को भरती लेता है तो आईटे प्लस डिप्लोमा देखो, ITI रहेगा प्लस second class होगा या तो डिप्लोमा रहेगा और डिप्लोमा के बाद में आपको first class इन दो चीज़ के बेस पर ही job ज्यादा कर लेता है इस वीडियो को या इस वीडियो के साथ जोने के लिए आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं इसके लिए आपको एक नंबर प्रोवाइट किया गया है वो नंबर है 989-6219-0405 इस नंबर पर आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं यदि आप ओनलैन क्लासेस लेना चांथें तभी कॉंटेक्ट करें और जानकारी के लिए आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं तो चली मिलते हैं आप नेच्ट और यस्वीडियो क्लासेस में टब disadvantaged करने के लिए इस नंबर पर आप कॉंटेक्ट कर सकते है क्लिए है बढ़ एका बार के जार कि में एका पलाई कि अ घर भाल कि अब्यच्ट में एका तो